नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Yogendra Sahu Online Classes में। मेरे क्लासेस ऑफलाइन अटेंड करने के लिए या फिर पेड ऑनलाइन क्लासेस अटेंड करने के लिए कांटेक्ट करें eight double seven zero one two three six eight seven पर। साथ ही Yogendra Sahu Online Classes को सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल पर जाएँ और प्लेलिस्ट में जाकर देखें, आपको कॉम्पिटिटिव एग्जाम से रिलेटेड सारे सब्जेक्ट्स की तैयारी आपको फ्री में करने को मिल जाएँगे। ठीक है, प्लेलिस्ट में जाइए, चाहे आप CGPSC प्री दिला रहे हो, मेंस दिला रहे हो, चाहे इंडिया लेवल के किसी भी एग्जाम्स आप फाइट कर रहे हो, एसएससी, रेलवे, बैंकिंग, सारे सब्जेक्ट वाइज आपको प्लेलिस्ट में टॉपिक मिल जाएँगे। ठीक है, आप सब्सक्राइब कीजिए चैनल और प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियोस देखिए। धन्यवाद।
Hello friends, welcome to Yogendra Sahu Online Classes. इस वीडियो सीरीज के माध्यम से हम CGPSC MAINS Paper 7 का पार्ट 1 कवर कर रहे हैं। कुछ लास्ट वीडियोस में हमने कुछ टॉपिक कवर किए हुए हैं, जैसे पहला भारतीय समाज, सामाजिक बदलाव के साधन के रूप में सामाजिक विधान, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम, भारतीय संविधान एवं आपराधिक विधि आईपीसी एवं सीआरपीसी, घरेलू हिंसा से स्त्री संरक्षण अधिनियम 2005। ठीक है, और तो आज का टॉपिक होगा हमारा सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955। ठीक है, हम सिलेबस वाइज लाइन से चल रहे हैं। इसके बाद मैं एस टी एस सी अत्याचार निवारण अधिनियम बताऊंगी। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955। ठीक, ये इस अधिनियम को लागू क्यों किया गया, क्या कारण था, उद्देश्य क्या था, वो सब आज हम देखते हैं। ठीक है, समाज में अस्पृश्यता, अस्पृश्यता मतलब छुआछूत जैसी बुराइयों के अंत के लिए सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 प्रवृत्त किया गया है। ठीक है, जो हमारे समाज में जो छुआछूत वर्तमान में भी प्रचलित है, चाहे वो सभ्य समाज में भी देखें, है ना, एक मॉडर्न समाज में देखें, तो ये इस, इस प्रकार की बुराई नज़र आ ही जाती है। ठीक है, तो उसे दूर करने के लिए सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 जारी किया गया था। यह अधिनियम संविधान के अनुच्छेद 17 के अनुसरण में तैयार किया गया है। 17 में वही अस्पृश्यता के अंत के बारे में बताया गया है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? अस्पृश्यता का प्रचार करने के लिए दंड की व्यवस्था करना। ठीक है, यदि कोई व्यक्ति अस्पृश्यता का, छुआछूत का प्रचार करता है तो उसके लिए दंड की व्यवस्था करना। जो वे जो व्यक्ति अस्पृश्यता का आचरण करता है, ठीक है, या अस्पृश्यता से उपजी किसी अन्य निर्योग्यता के लिए अन्य निर्योग्यता को बढ़ावा देता है, ठीक है। छुआछूत जैसे आ, किसी व्यक्ति को हीन भावना से देखना, है ना, उसके द्वारा प्रयोग की गए सामान को छूने छूना छूने से रोकना, है ना, या किसी सामान को प्रयोग करने से, है ना, किसी सामान का उपयोग करने से उसे वर्जित करना, ठीक है। तो ये सारे चीज़ आते हैं अस्पृश्यता में, ठीक। तो उन सब के लिए दंड की व्यवस्था करना, ठीक है, वो इस अधिनियम में शामिल किया गया है, ठीक। यह अधिनियम 1 जून 1955 से प्रभावी हुआ है। कब से? 1 जून 1955 से। अब यह प्रभावी हुआ है तो कोई कुछ तो समिति होगी या कुछ लोग होंगे जो इस संबंध में सुझाव दिए होंगे, तो वह वह था इला पे इलाय पेडुमल समिति, ठीक है। इलाय पेडुमल समिति की अनुशंसाओं के आधार पर 1975 में इसका नाम सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम किया गया, जो पहले अस्पृश्यता अपराध अधिनियम, अपराध निवारण अधिनियम था, ठीक है। तो पहले इसका नाम अस्पृश्यता अपराध निवारण अधिनियम था, फिर इलाय पेडुमल समिति की अनुशंसाओं के आधार पर इसे सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम बनाया गया, ठीक है। पर अधिनियम जो 1955 ही कहा जाता है, ठीक है। आगे देखते हैं। अब इसमें बहुत सी धाराएँ शामिल हैं, बट हमें उन्हीं धाराओं पर मुख्य केंद्रित होना है जो एग्ज़ाम में पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण धाराएँ। तो धारा दो में आ, सभी प्रकार की जो परिभाषाओं को शामिल किया गया है, ठीक है, जो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम में शामिल है। जैसे सिविल अधिकार, सबसे पहले सिविल अधिकार की परिभाषा। सिविल अधिकार से आशय कोई ऐसा अधिकार जो संविधान के अनुच्छेद सत्रह द्वारा अस्पृश्यता का अंत कर दिए जाने के कारण किसी व्यक्ति को प्रोद्भूत होता है, ठीक है। तो यह जो परिभाषा है वह इस इस अधिनियम के धारा दो में सेम ऐसा ही वर्णित है, तो आप इसे कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। उसी प्रकार लोक पूजा स्थान की परिभाषा दी गया दिया गया है। लोक पूजा स्थान अर्थात ऐसा स्थान, ऐसा धार्मिक स्थान जहाँ सभी सभी लोग, है ना, जन समुदाय धार्मिक क्रियाकलाप का क्रियान्वयन करते हैं, ठीक है। उसी प्रकार लोक मनोरंजन स्थान का वर्णन किया गया है, परिभाषा दिया गया है। लोक मनोरंजन स्थान अर्थात ऐसा स्थान जहाँ खेल कूद, है ना, और जैसा पार्क हो गया, जो मनोरंजन के साधन हैं, ऐसे स्थानों का परिभाषा दिया गया है। होटल, होटल्स तो आप जानते हैं, और अन्य जो जहाँ भेदभाव की भेदभाव उत्पन्न हो सकता है उन सब की परिभाषाओं को यहाँ वर्णित किया गया है, ठीक है। तो धारा में दो में परिभाषाएँ हैं। अब नेक्स्ट देखते हैं धारा तीन, धार्मिक निर्योग्यता से संबंधित दंड। अब देखते हैं पहले धार्मिक निर्योग्यता अर्थात अगर किसी व्यक्ति को, ये कोई व्यक्ति है, ठीक है, किसी अन्य व्यक्ति द्वारा, है ना, किसी पूजा स्थल में प्रवेश करने से रोका जाता है, ठीक है, ये एक मंदिर है समझिए, यह व्यक्ति इस व्यक्ति को इस मंदिर में प्रवेश करने से रोकता है, क्यों? अस्पृश्यता के नाम से। बोलता है कि ये आदमी नीच है, इसको इस मंदिर में प्रवेश नहीं करने देना है। तो इस संबंध में धारा तीन में यह प्रावधान किया गया है, ठीक है। अगर वह किसी व्यक्ति को अस्पृश्यता के आधार पर धार्मिक या लोक पूजा स्थल में प्रवेश से रोकता है तो एक एक से छः माह तक कारावास तथा सौ से पाँच सौ रुपये तक के जुर्माने का भागी होगा, के दंड का भागी होगा, ठीक है। तो धार्मिक निर्योग्यता से संबंधित दंड धारा तीन में। अब देखिए सामाजिक निर्योग्यताएं लागू करने पर दंड। अब वो तो धार्मिक निर्योग्यता थी, अब सामाजिक निर्योग्यता जैसे किसी दुकान, होटल, धर्मशाला में प्रवेश करने से रोकना, है ना, किसी सामाजिक स्थान में प्रवेश करने से रोकना, किसी जन सामान्य वस्तु के प्रयोग करने से रोकना, जन सामान्य वस्तु जैसे बस, ट्रेन, ये सब हो गया, ठीक है, ये नीचे लिखा भी हुआ है। किसी भी प्रकार के व्यवसाय, आजीविका के साधन को करने से रोकना, ठीक है, तो ये सारे काम करने से रोकना, तो इसके लिए इस निर्योग्यता को सामाजिक निर्योग्यता से संबंधित शामिल किया गया है धारा चार में, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट है अस्पताल में व्यक्तियों को प्रवेश करने से रोकना, धारा पाँच। जैसे कोई सार्वजनिक अस्पताल हो गया या प्राइवेट निजी अस्पताल भी हो गया, तो उस स्थान पर किसी व्यक्ति को अस्पृश्यता के आधार पर प्रवेश से नहीं रोका जा सकता। अगर रोकते हैं तो वही वही एक से छः माह तक कैद या फिर सौ से पाँच सौ रुपये तक जुर्माने का प्रावधान है, ठीक है। देखते हैं धारा छः, व्यवसाय या सेवा करने से रोकना। अब किसी व्यक्ति को किसी भी स्थान पर, है ना, लोक स्थान पर, सार्वजनिक स्थान पर अपना माल बेचने से या सेवा प्रदान करने से रोकता है, है ना, किसी भी प्रकार से रोकता है, ठीक है, चाहे वो डायरेक्टली हो या इनडायरेक्टली हो, है ना, उस व्यक्ति को अपनी आजीविका चलाने के लिए किसी भी प्रकार का व्यवसाय या सेवा प्रदान करने से रोकता है तो उसे सेम एक से छः माह तथा सौ से पाँच सौ रुपये जुर्माना का दंड दिया जाएगा, ठीक है।
तो धारा पाँच में हमने देखा अस्पताल में व्यक्तियों के प्रवेश से रोकना, ठीक है। धारा छः में व्यवसाय या सेवा करने से रोकना, ठीक। अब आते हैं धारा सात, अस्पृश्यता से उत्पन्न अन्य अपराधों के लिए दंड, ठीक है। अस्पृश्य से उत्पन्न अन्य अपराध कौन से हो सकते हैं? जैसे अनुच्छेद सत्रह, जो संविधान का अनुच्छेद सत्रह है के अधीन किसी अधिकार का प्रयोग करने से रोकना, ठीक है। इसमें अधिकार प्रदान किए गए हैं, अस्पृश्यता का अंत किया गया है, उसके तहत अगर कोई कार्य करता है, उसके विरुद्ध कोई कार्य करता है तो उसके लिए दंड का प्रावधान है। अस्पृश्यता के आधार पर शारीरिक या मानसिक प्रताड़ित प्रताड़ित करता है, है ना, मानसिक रूप से शारीरिक रूप से प्रताड़ित करता है तो उस हेतु दंड का प्रावधान है। या अपमानजनक शब्दों का प्रयोग करता है, है ना, गाली गलौज करते हैं, ठीक है, अपशब्द कहते हैं, तो उनके लिए भी दंड का प्रावधान है, ठीक। किसी जमीन मकान किराए के पट्टे पर देने से मना करना, जैसे आपने देखा होगा कि ये इस पर्टिकुलर इस इस जाति का है, निम्न जाति का है, यह कहकर कई स्थान पर उन्हें मकान किराए पर उपलब्ध नहीं कराया जाता है ना, या फिर उन्हें व्यवसाय के लिए पट्टे पर ज़मीन नहीं दिया जाता है, समथिंग ऐसा कुछ कुछ होता है, अस्पृश्यता के आधार पर करते हैं तो उसके लिए भी दंड का प्रावधान है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए धारा आठ, कुछ दशाओं में अनुज्ञप्तियों को रद्द करना, अनुज्ञप्ति अर्थात लाइसेंस, ठीक है, लाइसेंस को रद्द करना कब करेंगे? यदि कोई व्यक्ति यदि कोई व्यक्ति सरकार से प्राप्त लाइसेंस आधारित व्यापार करता है और अस्पृश्यता के संबंध में दोषी पाता है, तब सरकार उसके लाइसेंस अनिश्चित समय, ठीक है, याद रखेंगे, अनिश्चित समय हेतु रद्द कर सकती है, ठीक है। अगर कोई एक संस्था है, चाहे वो सरकारी हो गैर सरकारी हो, ठीक है, अगर सरकार से वह लाइसेंस धारी हो, ठीक है, सर, सरकार से वह लाइसेंस प्राप्त करके कार्य कर रहा हो तो और अस्पृश्यता के आधार पर दोषी पाया गया हो, तब इसका तब इसके विरुद्ध कार्रवाई करते हुए लाइसेंस रद्द करने की कार्रवाई की जा सकती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं धारा नौ, सरकारी अनुदान का पुनर्ग्रहण या निलंबन। अब ये क्या है, सरकारी अनुदान का पुनर्ग्रहण या निलंबन? जैसे कोई शिक्षण संस्थान हो गया, आप देखे होंगे कि आ, सरकार बहुत से शिक्षण संस्थाओं को अनुदान देती है या गैर सरकारी संस्थानों हैं, है ना, संस्थान है, उन्हें भी अनुदान प्राप्त होता है, ठीक है। जो सार्वजनिक कार्य करते हैं, लोगों के हित के कार्य करते हैं, लोक हित में कार्य करते हैं, है ना, ऐसे संस्थानों को सरकार से अनुदान प्राप्त होते हैं, अर्थात आर्थिक रूप से आर्थिक रूप से सहायता प्रदान की जाती है। तो यदि ऐसे संस्थानों में अस्पृश्यता संबंधी कोई मामला उत्पन्न होता है तो सरकार वह अनुदान वापस ले सकती है, ठीक है। तो समझ आया कि सरकारी अनुदान का पुनर्ग्रहण या निलंबन, ठीक है। अगर ऐसे संस्थान जहां सरकार द्वारा अनुदान या आर्थिक सहायता प्रदान किया जाता है तो ऐसे अनुदान संस्थान को अगर कोई भूमि प्राप्त है, है ना, या आर्थिक सहायता प्राप्त है तो उसे वापस लिया जा सकता है, ठीक है। उस अगर कोई भूमि प्राप्त है तो उसके उसे भी पुनर्ग्रहित किया जा सकता है, ठीक है। आर्थिक सहायता को वापस लिया जा सकता है या कुछ समय के लिए निलंबित भी किया जा सकता है, ठीक है। तो यह धारा नौ में बताया गया है, ठीक। फिर देखते हैं धारा दस, लोक सेवक द्वारा जानबूझकर अन्वेषण की उपेक्षा करने पर, ठीक है, या दोषी को बचाने पर दंड का प्रावधान। अब अब देखा जाता है, जैसे एक एग्जांपल लेती हूँ कि जैसे हम रिपोर्ट लिखाने पुलिस स्टेशन गए, ठीक है, पुलिस स्टेशन गए, कई बार ऐसा होता है कि पुलिस टाल मटोल करती है, है ना, अपना हमारा रिपोर्ट लिखने से मना करती है, और यदि कोई अपराधी, कोई दोषी, कोई पॉलिटिकल मेंबर हो या बड़े आ, कोई बड़ी संस्था से संपर्क रखने वाला हो, है ना, ठीक है, कोई नामी व्यक्ति हो, तो उसे बचाने के लिए वह वह हमारे हम हमारे कंप्लेन की उपेक्षा करता है, है ना। तो ऐसे लोक सेवक पर भी अगर वह इस अधिनियम के तहत, सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम दो हज़ार उन्नीस सौ पचपन के तहत अगर अपने कर्तव्यों का पालन नहीं करता है तो उसे उस अपराधी के समान ही दंडित किया जाएगा, ठीक है। तो लोक सेवक यदि जानबूझकर अपने अन्वेषण की उपेक्षा करता है या कार्यवाही करने से मना करता है तो उन पर भी धारा दस के तहत कार्यवाही की जा सकेगी, ठीक है। उसी प्रकार धारा दस क भी है, ठीक है, टेन ए, इसमें क्या है, सामूहिक जुर्माना आरोपित करने की राज्य सरकार की शक्ति, ठीक है। अब आपने देखा होगा गांव-गांव में, है ना, सामूहिक रूप से बहिष्कार कर दिया जाता है कि यह निम्न परिवार है, इसे गांव में प्रवेश नहीं दिया जाएगा, ठीक है, इसे किसी भी प्रकार की सहायता प्रदान नहीं की जाएगी, ठीक है। सामूहिक रूप से बहिष्कार किया जाता है या सामूहिक रूप से ऐसा कोई कृत्य किया जाता है और अन्वेषण के पश्चात यह सिद्ध हो जाता है कि सामूहिक रूप से अस्पृश्यता का अपराध हुआ है, तो तो सामूहिक रूप से सामूहिक रूप से वह दंड के भागी होंगे, ठीक है। तो ऐसा जो दंड होगा ठीक है, वह क्या होगा, जुर्माने के तौर पर होगा, ठीक है, परंतु ऐसा जुर्माना दोष सिद्धि के पश्चात ही लगाया जा सकेगा, ठीक है। यदि किसी समूह पर, ये मान लीजिए यह समूह है, एक समूह है, उस पर किसी व्यक्ति से अस्पृश्यता संबंधी व्यवहार किया गया है, है ना, अस्पृश्यता संबंधी व्यवहार किया गया है, ठीक, तो उस समूह पर, उस पूरे समूह पर सामूहिक रूप से जुर्माना आरोपित किया जा सकता है, ठीक है, अगर दोष सिद्ध हो जाएगा तब, ठीक है। और इस जुर्माने की सूचना ढोल पीटकर सामूहिक रूप से सबको बताया जाएगा, ठीक है। तो सामूहिक रूप से अगर कोई अस्पृश्यता वाले व्यवहार करता है तो वो भी इससे बच नहीं पाएगा, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं धारा ग्यारह, पश्चातवर्ती दोष सिद्ध साबित। यह क्या है, अगर कोई कोई लोग ढीठ टाइप से होते हैं ना, जो बार बार उसी प्रकार का अपराध दोहराते रहते हैं ना, बार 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 दोहराते हैं, ठीक है, तो उन लोगों के लिए है अगर दूसरी बार अपराध करते हैं, अपराध में दोषी पाए जाते हैं, तो छः माह से एक साल तक की सज़ा और दो सौ से पाँच सौ रुपये तक का जुर्माना, ठीक है, ये दिया जाएगा। तीसरी बार अगर ये अपराध करते हैं तो एक से दो वर्ष तक की सज़ा और पाँच सौ से हज़ार रुपये तक का जुर्माना, ठीक है। तो यह पश्चातवर्ती दोष सिद्ध साबित, ठीक। आप देखते हैं धारा ग्यारह, सॉरी नेक्स्ट है धारा चौदह, कंपनियों द्वारा अपराध। अब यह क्या है, कंपनियों द्वारा अपराध कैसे, ठीक है, यदि किसी कंपनी प्रबंधक द्वारा उसकी जानकारी में होते हुए अस्पृश्यता आधारित अपराध किया जाता है तो वह दोष वह दोष सिद्ध हो जाता है, ठीक है, किसी कंपनी के अंदर, ठीक है, ये एक फैक्ट्री है, समझ लीजिए ये एक फैक्ट्री है, ठीक है, इसके अंदर बहुत से लोग कार्य करते हैं, ठीक है, इसमें किसी भी प्रकार अस्पृश्यता आधारित अपराध हुआ है और वह सिद्ध हो गया है, ठीक है, चाहे वो कंपनी के अंदर कोई कर्मचारी ही क्यों ना करे, परंतु उसका जो दंड है वह कंपनी प्रबंधक या उसके संचालक या भार साधक को ही दिया जाएगा, ठीक है। तो यदि कोई कंपनी का संचालन करता है तो उसे अपने कंपनी में इस प्रकार के अपराधों को होने से रोकना होगा, नहीं तो वह दंड का भागी होगा, ठीक है। अब धारा पंद्रह में देखिए, धारा पंद्रह में इस प्रकार के जो अधिनियम में जो अपराध हो गया वह संज्ञेय होगा, अर्थात तुरंत गिरफ्तारी होगी और गैर जमानती होते हैं, ठीक है, संज्ञेय होता है, ठीक है। इसके संबंध में नीचे बताया गया है, देखिए, हम्म, अपराध संज्ञेय संक्षेपतः विचारणीय, अर्थात धारा पंद्रह में इस प्रकार के अपराध संज्ञेय होता है। इसमें आप देख सकते हैं दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर, ठीक है, इसमें किसी बात के होते हुए भी इस अधिनियम के अधीन दंडनीय अपराध हर संज्ञेय स, हर संज्ञेय, हर अपराध संज्ञेय होगा और ऐसे हर अपराध पर सिवाय उससे जो कम से कम तीन तीन वर्ष से अधिक की अवधि के कारावास से दंडनीय है, प्रथम श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट या महानगर मजिस्ट्रेट में निर्दिष्ट प्रक्रिया के अनुसार संक्षिप्त विचार किया जा सकेगा। ठीक है, तो इस प्रकार के अपराध संज्ञेय होंगे, ठीक है, वो ध्यान रखिएगा। ठीक, लास्ट इसमें धारा देखते हैं, धारा सोलह खा, नियम बनाने की शक्ति। ठीक है, नियम बनाने की शक्ति मतलब इस सम, इस धारा के तहत, सॉरी इस अधिनियम के तहत 1955 सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम के तहत नियम बनाने की शक्ति केंद्र सरकार के पास होगी। ठीक है, किंतु अधिसूचना के माध्यम से बना नियम, ठीक है, यदि यह नियम अधिसूचना जारी करके बनाया गया है तो इस अधिसूचना का नियम 30 दिनों के भीतर संसद के समक्ष प्रस्तुत किया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये इतने सारे धारा हैं जो इम्पोर्टेंट है, एक बार हम फिर से देख लेते हैं। हमने किया धारा दो में परिभाषा, सिविल अधिकार की परिभाषा क्या होता है, लोक पूजा स्थान, लोक मनोरंजन स्थान ये क्या होता है। धारा तीन में धार्मिक निर्योग्यता से संबंधित दंड का प्रावधान है। धारा चार सामाजिक निर्योग्यताएं लागू करने पर दंड का प्रावधान। धारा पाँच किसी व्यक्ति का अस्पताल में प्रवेश से रोकना। धारा छः उसे व्यवसाय करने से रोकना। धारा सात अस्पृश्यता से उत्पन्न अन्य अपराधों के लिए दंड है। ठीक है, उसी प्रकार धारा आठ में कुछ दशाओं में लाइसेंस को रद्द करना है। ठीक, धारा नौ में सरकारी अनुदान का पुनर्ग्रहण या निलंबन करना। धारा दस लोक सेवक द्वारा जानबूझकर अन्वेषण की उपेक्षा करना। ठीक, धारा दस बी में सामूहिक जुर्माना आरोपित करना। धारा ग्यारह पश्चातवर्ती दोष सिद्ध साबित करना। ठीक है, साबित होने पर फिर से पुनः दंड का प्रावधान है। ठीक, धारा चौदह में कंपनियों द्वारा अपराध। ठीक है, कंपनियों द्वारा अपराध होता है तो उसका जिम्मेदार कौन होगा, कंपनी प्रबंधक, संचालक या भार साधक। ठीक है, धारा पंद्रह में यह अपराध संज्ञेय होगा। ठीक, धारा सोलह में नियम बनाने की शक्ति केंद्र सरकार की होगी और अधिसूचना द्वारा बने नियम को संसद के समक्ष तीस दिनों के भीतर प्रस्तुत करना होगा। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। आ, हमारे चैनल से।